भाद्रपद पूर्णिमा निवित्थ एक विशेश सूचना मंगल में सूचना भाद्रपद पूर्णिमा बुद्वार 2 सितंबर 2020 को आ रही है इस 2 सप्तेंबर के पूर्णिमा के दिन सर्वदय महाबुद्विहार में एक विशेश रुप से अश्टसील उपोसत वरत ये पूर्णिमा का कारिक्रम एक महत सोग के रुप में हमने रखा है उपोसत व्रत ये सर्वदे महाबुद्ध विहार तिलक नगर चेम्बूर में होगा वो सुबह साड़े च्छे बजे से शुरू होगा साड़े च्छे बजे से लगबग तीन बजे तक वो चलेगा धाई तीन बजे तक और सभी उपासक उपासिकाओं को हम भोजन भी देंगे भोजन की विवस्ता भी है कोरोना के काल में बड़ी सीमित ही लोगों को एड्मिसन दी जाएगी एड्मिसन के लिए फोन पर ही संपर का साधना है सर्वदे बुद्ध विहार के मैनेजर से फोन करके अपना नाम रजिस्टर करना है और जो लोग नहीं आ पाएंगे उन्होंने अपने अपने घर से ही अपने अपने घर से इस महत्सव का अस्तसिल वरत का पालन करके उसका लाभ लेना है अपने घर में कोई बिमार माता-पिता भी होते है कोई बिमार भाई-बहन होते है और रिष्टे वाले होते है वो कभी आ नहीं सकते तो बहुत अधममें ऐसी एक परंपरा है कोई माता-पिता भी मार हो नहीं जा सकता है तो वो मन में ही अपने ही घर में बेड पर ही वो संकल पकड़ी और उनके और से किसी को वो भेज़ कर कि विहार में जाकर वंदना करके तरी रतनों का वंदना करके कि मेरी और से बंदना कि मेरे फलाने फलाने विक्ति के और से मैं तीन बार बंदन कर रहा हूँ तिरे रत्न को और इस प्रकार उनका स्मरण करके उन्हें मंगल महित्री भीजे जाती है यह ऐसा भी परमपरा बउधमे है तो इसलिए कोई किसी के घर में कोई वीवार विक्ति ह वो नहीं जा पाते हैं इच्छा होती है लेकिन नहीं उठ पाते नहीं जा पाते हैं तो उनके प्रतिनी धी आकर भी उनका संदेश विहार तक पहुंचा कर विक्षू को आकर वंदन करके और उनकी और से वंदन करके वो मैत्री अपने भाई के लिए तो अपने बिमार माता के बीमार पिता के लिए ऐसे कोई हो तो वह भी पुर्णी मा के दिन आइसा किया जाता है और उसी प्रकार यह जो पुर्णी मा का दिन है वो हर पुर्णी मा का दिन एक बड़ा उत्सों की तरह होता है बड़ा महत्वका होता है तो इसलिए हम ये आने वाली जो भादरपत पुर्णिमा है दो सितंबर को आ रही है दिनांग बुद्वार साड़ी छे बजे सर्वोद महाबुद्द विहार में विशेश रुपसे अस्टसील व्रत का पालन करने का प्रोग् लेवे आउनलाइन पर भी लाब ले सकते हैं और जो नस्दीक है वो आकर भी लाब ले सकते हैं बहुत सिमीत लोगों को एडमिशन दी जाएगी आप सबका मंगल हो सबका मंगल हो धम्मपद पांच ही मिनिट में धम्मपद रिलिज किया जाएगा